आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने Samsung Galaxy M35 Android मुवाइल फोन में आप अपने मुवाइल फोन के होटे स्पोर्ट की प्रॉलम का आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकरी देने वालों तो चलिए वीडियो का में स्टार्ट करते हैं आपके मुवाइल फोन के होटे स्पोर्ट में अगर कोई भी प्रॉलम आती है तो सबसे पहले आपको अपने फोन को एक बदर रिश्टर्ट करना है अगला काम यह करना है कि आपके phone में file का app है, इस file के आपको open करना है, इसमें आपको नीचे apps का यह option tap करना है, अब यहाँ पे सबसोब पर इस system आप लिखाना है, इसे टाप करना है, इस page में आप नीचे आएंगे तो आपको यह option मिलता Android system, यह मैं फिर से दिखा तो Android system पर tap कर करना है, यहाँ पर आपको clear catch का यह option tap करना है, तो आपको catch के समलना data यह आपका zero हो जाता है, अब आपको back page पर जाना है, तो आपने Android system select कि आदना, इसके नीचे आपको Android system web view, web view पर भी आपको tap करना है, इसके अंदर भी आपको नीचे की साट storage पर tap करना है, यहाँ पर भी आपको clear catch पर tap करना है, तो आपका catch के समलना data यह भी आपका zero हो जाता है, अब दिखिया, अगला काम यह करना है कि mobile phone का internet चालू करगे, mobile phone का setting page आपको open करना है, setting page में सबस्वोपर सर्च आइकन पर tap करना है, यहाँ पर सबस्वोपर search bar में software update आपको लिखना है, नीचे software update का यह option show हो जाता है, इसे tap करना है, अब दिखिया, इसके अंदर आपको यह download and install पर tap करना है, तो आपको जो है, इस वाले page में कोई भी update का button यह, download and install अगर यह आपर लिखावा दिखाई देता, तो इसे tap करना है, तो इसे tap करना है, अब दिखिया, अगला काम यह करना है, mobile phone का और reset करना है, दिखिये, mobile phone को reset आपको तब करना है, जब मेरे बताय हुए, पिछले process कोई भी काम नहीं करते है, तब आपको phone को reset करना है, otherwise नहीं करना है, phone को reset करने के लिए, phone का आप setting page ओपन कर लीजे, setting page में आपको सब सोबरे search icon पर tap करना है, यहापे सब सोबरे search बार रि रखना है, पहली बात ही ध्यान रखने है, आपके mobile phone का जो data उसका backup ले लीजे अपने phone में, और दूसरी बात ही ध्यान रखने है, आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करना है, तो दो काम पहले करना है, उसके बाद phone को reset करना है, ठीक है, तो मेरे बताय हुए तरीकों स आपके प्रव्लम सौल हो जाएगी ठीक ना